हाँ जी प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। अभी तक हमने admission of partnership में क्या-क्या कर लिया, एक बार मैं रिमाइंड कर देता हूं। आपने जितने भी नोट्स बनाए हैं उसको भी आप देखना है, एक बार सामने रखना है आपको रजिस्टर, और जो जो मैं बोलता जाऊंगा उसे आप समझते जाओगे। सबसे पहले रजिस्टर निकाल लो आप। रजिस्टर निकालने के बाद मैं रिपीट कर रहा हूं। <coughs> सबसे पहले आपने रेशो सीखा था। रेशो के अंदर आपका था सरेंडर, सिंपल और एक्वायर, और कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी देखे थे हमने जिसके अंदर क्या था, एक सिंपल सा जो क्वेश्चन बोला जाता है उसके अकॉर्डिंग करना होता है। <clears throat> उसके बाद हमने स्टार्ट किया था treatment of goodwill. Treatment of goodwill में क्या देखा था हमने, when partners bring his goodwill, not bring goodwill, withdrawn, partly bring, partly not bring, hidden goodwill, और काइंड वाला, और एक और था प्राइवेट, ये नहीं देखा था हमने अभी। <coughs> कुछ बच्चों की क्वेरी भी है इसके अंदर डाउट है, तो डेफिनेटली मैं डाउट लूंगा क्योंकि मुझे मेन एडजस्टमेंट पे लेके चलना था। इसके बाद हमने ये दो क्वेश्चन देखे थे प्रैक्टिकल। आपके बुक में नंबर, आ, <coughs> नई बुक के हिसाब से मैं नंबर अपडेट कर देता हूं, जो आपके वेबसाइट पे जाओगे तो जो क्वेश्चन नंबर साइड में दिखेगा वो उसके हिसाब से अपडेटेड होता है, तो वहां से क्वेश्चन देख सकते हो। क्योंकि कई बार क्या होता है, मैं क्वेश्चन नंबर इसलिए नहीं बोलता क्योंकि बच्चे के पास, कुछ बच्चों के पास नई बुक है और कुछ बच्चों के पास पुरानी बुक है, तो वो परेशान हो जाता है कि मेरे में 29 कोई और है, वो उसमें 29। तो मैं नई बुक के अकॉर्डिंग, जो लेटेस्ट बुक है उसके अकॉर्डिंग मैं क्वेश्चन नंबर अपडेट करके वेबसाइट पे डालूंगा डिस्क्रिप्शन में, नई बुक के अकॉर्डिंग होगा। और फिर नई बुक आप किसी बच्चे से ले लो और उसको नंबरिंग कर सकते हो। <clears throat> उसके बाद एडजस्टमेंट देखा था एसेट्स के ऊपर, एप्रिसिएशन देखा, डेप्रिसिएशन देखा, और <clears throat> डेटर पे देखा, बिल ऑफ एक्सचेंज देखा, लाइबिलिटी में क्रेडिटर के ऊपर देखा, अनरिकॉर्डेड एसेट्स देखा, ये एडजस्टमेंट यहां तक खत्म कर ली हमने। करीब, अ, 12 से 13 क्लासेस हो गई हैं और यहां तक हमने खत्म कर ली है। <clears throat> अब हम क्वेश्चन को दोबारा, जैसे कि क्वेश्चन करना कैसे है, क्वेश्चन को करने के लिए मैं दोबारा पॉइंट बोलता हूं। कुछ बच्चे बोल रहे थे कि जर्नल एंट्री नहीं हो पा रहा सर, जर्नल एंट्री में डाउट आ रहा है, तो अब जर्नल एंट्री भी मैंने जब एडजस्टमेंट करवाया तो लिखवाया है, ठीक है। अब हम जो स्टार्ट करेंगे उसके अंदर क्या रहेगा, एक क्वेश्चन का मैंने, मैंने अगर देखोगे व्हाइट बोर्ड पे तो मैंने एक फॉर्मेट बना रखा है। कौन सा क्वेश्चन करूंगा मैं नेम पढ़ दूंगा और <clears throat> हुआ तो आपके स्क्रीन पे ही डिस्प्ले हो जाएगा। वैसे ये वाला क्वेश्चन तो आप स्क्रीन पे देखना, साइड में आपको डिस्प्ले यहाँ पे हो रहा है क्वेश्चन <clears throat> है ये कि आपके क्वेश्चन में जैसे कि पार्टनरशिप का हमारे पूरा फुल फ्लेज, अभी भी जर्नल एंट्री इनफेक्ट नहीं करने जा रहे, हम क्वेश्चन करेंगे, कुछ एडजस्टमेंट को अप्लाई करके देखेंगे जो हमने नोट्स बनाए हैं।
सबसे पहले हमें एडजस्टमेंट करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमें करना चाहिए क्या, बैलेंस शीट के सारे आइटम को ट्रांसफर। उसके बाद क्लोजिंग की बात करते हैं। सबसे पहले एडजस्टमेंट करना चाहिए। मैं लिख देता हूं यहाँ पे हमें क्या-क्या करना चाहिए। अगर आप मेरे से पूछते हो उसके सर बता दो क्या-क्या करना चाहिए, तो नंबर वन सीक्वेंस भी लिख देता हूं। देखो सबसे पहले हम करेंगे एडजस्टमेंट। नंबर टू पे क्या करेंगे, balance sheet amount transfer. Number three पे क्या करेंगे, रिवैल्यूएशन क्लोज। और इस सीक्वेंस से रहोगे ना, देखो करने को तो कैसे भी कर सकते हैं, लेकिन इससे क्या रहता है हमारा कि हमारे आंसर आने की प्रोबेबिलिटी जल्दी करेक्ट आंसर आ जाता है। इसके बाद फोर्थ नंबर पे क्या करना है, फोर्थ नंबर पे करना है पार्टनर्स कैपिटल। लिख लेना ये आप, वैसे तो मैंने पिछले वीडियो में बताया भी है, पार्टनर्स कैपिटल। <clears throat> और फिफ्थ नंबर पे क्या करना है, कैश बुक। एंड लास्ट में क्या करना है, छह बैलेंस शीट। तो देखो हमें छह स्टेप्स याद रखने हैं और इसी जो मैंने सिक्स स्टेप लिखवाए हैं आपको, इसी सिर्फ सिक्स स्टेप के अकॉर्डिंग आपको सारा का सारा काम करके चलना है। इस बात को आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। तो <clears throat> ये आप नोट करिएगा और नोट करने के साथ साथ रिमाइंड रखिएगा कि जब भी क्वेश्चन हम करेंगे वो इसी फॉर्मेट में हम करने वाले हैं आगे चल के, ठीक है ना। इसी फॉर्मेट में मार्कर <clears throat> मैं यहाँ सर्कल भी कर देता हूं ताकि आपको दिखे, ये लीजिए, ठीक है, इसी फॉर्मेट में करना है। तो इसी को मैं फॉलो करके एक क्वेश्चन करने जा रहा हूं। क्वेश्चन आपको डिस्प्ले पे दिख रहा है। <coughs> क्वेश्चन में क्या है देखते हैं, पढ़ते हैं। थोड़े इसमें एडजस्टमेंट भी हैवी लग रहे हैं मुझे उस हिसाब से। <coughs> कहता है श्याम तीन partner है। आ, चलो एक काम करते हैं, हम इससे थोड़ा सा आसान क्वेश्चन पहले करके देखते हैं, ट्राई तो करना है, इसके बाद अगले क्वेश्चन पे भी चलेंगे हम। कहता है यहाँ पे Madhu Vidhi are partner sharing profit ratio three two is to three. तो इन दोनों का जो पीएसआर है यहाँ पे, पीएसआर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, वो है हमारा टू इज टू थ्री, है ना, क्वेश्चन में गिवन है। <clears throat> आगे कहता है इनके पास बैलेंस शीट में कुछ एसेट्स हैं और फिर यहाँ पे कुछ लाइबिलिटी है। मधु का कैपिटल दे रखा है, विधि का कैपिटल दे, दे रखा है, जनरल रिजर्व दे रखा है, बिल्स पेबल दे रखा है और भी कुछ इंफॉर्मेशन है यहाँ पे, less provision for doubtful debts. हमें तो पहले क्या करना है, नंबर वन एडजस्टमेंट। चलिए एडजस्टमेंट करते हैं। Madhu and Vidhi decided admit Gayatri, इसने जी को एडमिट किया, new partner, profit sharing ratio, और इसने न्यू पीएसआर दे दिया, और जो अगर ये आएगी तो न्यू पीएसआर होगा, न्यू पीएसआर।
और इसने बोला कि two three five, two is two three is two five. Gayatri bought, इसने अपने साथ लेके आई, ब्रॉट अपने साथ लेके आती है चार lakh as a capital and her share of premium, as a capital and her share of premium. तो इसने बोला कि ये जो है चार लाख रुपए लेके आई है, ये चार लाख रुपए इसका कैपिटल भी है और इसका प्रीमियम दोनों मिक्स है। बट क्वेश्चन में देखो, क्वेश्चन में क्या है, चार लाख कैपिटल आई, जैसे जैसे बोला पहले कर देते हैं हम। तो सबसे पहले तो देखो हम यहाँ लिखते हैं by balance BD, balance BD, ठीक है, और इसका है नहीं तो इसके बाद नंबर टू पे हमेशा लिखना बाय। अब कैपिटल कैसे लेके आए नहीं बताया, अगर बैंक बोल बनाते हो, अब बैलेंस शीट में चेक करेंगे, ठीक है, बैंक है, कैश का तो नहीं है, तो हम एक काम करते हैं, कैश बुक तो है, हम इसे बैंक अकाउंट कर देते हैं, कैश बुक और ब्रैकेट में बैंक कॉलम, ठीक है, ये कर दिया मैंने। तो अब ये जो बैंक है, कैश में कोई काम है नहीं इस पार्टनरशिप का, ये मान के चल रहे हैं, इसलिए कैश का बैलेंस ही नहीं है बैलेंस शीट में। तो अब जो यहाँ पे पेमेंट आएगा वो बाय बैंक आएगा। अगर बैलेंस शीट में दोनों हो, कैश भी हो बैंक भी हो, तो क्या आएगा, तब आपकी इच्छा है कि क्या लेना है नहीं लेना है, कैश भी ले सकते हो बैंक भी ले सकते हो। तो चार लाख है, तो क्या मैं इसके कैपिटल में चार लाख लिख दूं? कंसर्न क्वेश्चन ये है कि सर अभी तो हम इसको चार लाख रुपए इसके कैपिटल में नहीं लिख सकते, क्योंकि ये चार लाख रुपए जो है वो capital and share of goodwill है, तो दोनों है, ये दोनों चीजें हैं। <coughs> तो हमें यहाँ पे सी जी के कैपिटल में अमाउंट लिखना होगा, उससे पहले हमें कैपिटल जानना है। नीचे कहता है goodwill of the firm valued, firm का जो गुडविल है वो वैल्यूड है तीन लाख रुपए। तो तीन लाख रुपए अगर फर्म का गुडविल है, सिंपल है कि अगर फर्म का गुडविल आपको देता है तीन लाख, तो क्या आप आराम से जो न्यू पार्टनर गायत्री है उसका शेयर निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो जी का शेयर गुडविल क्या आएगा बताओ? आएगा सर तीन लाख इंटू में फाइव बाई टेन, यानी देखो फाइव बाई टेन कैसे हुआ, पांच और पांच दस, फाइव बाई टेन यानी आ गया ये एक लाख पचास हजार। तो बहुत ही सिंपल है कि अगर चार लाख रुपए ये टोटल लेके आया है, चार लाख में अपने हिस्से का गुडविल लेके आया, समझ रहे हो आप इस बात को? चार लाख टोटल है और चार लाख रुपए में से डेढ़ लाख रुपए के अपने हिस्से का गुडविल है, तो बताओ इसका कैपिटल, कैपिटल का पैसा कितना है? चार लाख, सॉरी मैंने बोला चार लाख कैपिटल नहीं, चार लाख कैपिटल और गुडविल दोनों है और डेढ़ लाख गुडविल है, तो कितना है? तो मैं यहां पे निकाल सकता हूं गुडविल, तो ये ढाई लाख रुपए आएगा।
अब कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो सकती है मे बी कि सर ढाई लाख कैसे, तो मैं यहाँ ब्रैकेट में लिख देता हूं चार लाख रुपए का कैपिटल तो टोटल था, जिसमें से अगर डेढ़ लाख रुपए का हमारा गुडविल ही है तो ढाई लाख बच गए। ठीक है, ये थोड़ा सा दोबारा लिख देता हूं ढाई लाख, ठीक है, ढाई लाख रुपए। यहां तक कोई डाउट है तो बताओ। पहले एडजस्टमेंट को हमने कर लिया गुडविल वैल्यूड फर्म। अब देखो क्या इस गुडविल का जो बाकी का पार्ट है और कुछ करना है, तो आंसर है कि जो तीन लाख, ये सिर्फ ये जो तीन लाख इंफॉर्मेशन दे रखा था आपको, ये इसलिए दे रखा था ताकि आप डेढ़ लाख निकाल पाओ। लेकिन यही गुडविल अगर बैलेंस शीट के एसेट्स में होता, समझना बात को, अगर यही गुडविल बैलेंस शीट के एसेट्स में होता तो हम दो काम करते हैं। दो काम क्या करते हैं, एक तो इसकी हेल्प से बैलेंस शीट में जो गुडविल है उसकी हेल्प से उसका शेयर तो निकालते ही निकालते हैं, और जो भी इंफॉर्मेशन नीचे दे रखा होता, और गुडविल को हम राइट ऑफ भी करते हैं अगर बैलेंस शीट में गिवन होता तो। तो हम इस तरीके का भी क्वेश्चन देखेंगे। अब आगे देखते हैं हम इसके अंदर क्या है। गुडविल दे दिया आपको तीन लाख रुपए गुडविल का एडजस्टमेंट हो चुका है। अब गुडविल जो लेके आया है, अब मेरा क्वेश्चन यह है कि नया पार्टनर अपने साथ गुडविल लेके आया या नहीं आया। टोटल चार लाख लाया था, ढाई लाख कैपिटल, तो डेढ़ लाख ये गुडविल ही है। इस गुडविल को पुराने पार्टनर आपस में बांट लेंगे, किस रेशो में, सेक्रीफाइसिंग रेशो में। इस बात का ध्यान रखना है, क्योंकि जब गुडविल होता है वो किस रेशो में बढ़ता है, सेक्रीफाइसिंग। तो यहाँ पे देखो ओल्ड रेशो अलग है और न्यू रेशो भी अलग है, दे रखा है एग्जामिनर ने इनफैक्ट, तो हमें सेक्रीफाइसिंग रेशो यहाँ पे निकालना पड़ेगा। तो sacrificing ratio is equal to आपका क्या होता है sacrificing ratio, old minus new. तो ओल्ड क्या है एक का टू बाय फाइव इसका, इसके बाद माइनस में नया यानी टू बाय टेन। ऐसे ही ये किसके लिए आया सेक्रीफाइसिंग रेशो, ये आया हमारा एम के लिए। एम के बाद हमें वी के लिए निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, इसका क्या है थ्री बाय फाइव माइनस में क्या है थ्री बाय टेन। अब यहां पे एलसीएम क्या आ गया टेन, और ये आ गया हमारा फोर माइनस टू, ठीक है। यहां एलसीएम क्या आ गया टेन, ये आ गया सिक्स माइनस थ्री, ये आ गया ना आ, दो छः सिक्स माइनस थ्री। अब रिजल्ट क्या आया हमारे पास निकल के टू बाई टेन और इसका आ गया three by ten, it means ratio हो गया टू इस टू थ्री। तो देखो यहाँ पे जो हमारा ओल्ड था वही सेक्रीफाइस आया है, तो हमें बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि जो ओल्ड है उसी को सेक्रीफाइस ऑलवेज मान लें। एक बार हम जरूर रफली चेक करेंगे, क्योंकि कई बार इस केस में नेगेटिव भी आ जाता है और कई बार रेशो चेंज हो जाता है। ठीक है, चलो ठीक है, <coughs> यानी इसका प्रीमियम इस रेशो में बटेगा। अब हर एडजस्टमेंट की पहले मुझे बताना है कितनी एंट्री करनी पड़ेगी, दो। तो एक तो मैंने यहां पे क्या लिखा है, अभी टू बैलेंस बीडी लिख देता हूं मैं, बाकी बैलेंस शीट जब खाली करेंगे तब लिख दूंगा मैं। यहां पे सबसे पहले आएगा वो अपने साथ क्या लेके आया, कैपिटल। कौन सा कैपिटल आपका, जी का कैपिटल, जीज कैपिटल। और जी कितना कैपिटल लेके आया जी, जी लेके आया अपने साथ ढाई लाख रुपए। उसके बाद क्या लाया वो, वो प्रीमियम लाया। प्रीमियम कितने रुपए का लेके आया, डेढ़ लाख रुपए का, तो हो गए इसके चार लाख, ठीक है ना। अब देखो डबल एंट्री, <clears throat> चार लाख की यहाँ पे ढाई लाख की हो गई, और डबल एंट्री का मतलब एक डेबिट और एक क्रेडिट। <clears throat> यहाँ पे मैंने डेबिट कर दिया चार लाख से, अब यहाँ मैं क्रेडिट ढाई लाख कर चुका हूँ, ढाई लाख और करूंगा। तो उसको जो मैं बांटूंगा तो बांटूंगा किस रेशियो में, पीएसआर में किस तरीके से लिखा जाएगा। जर्नल एंट्री में आपने क्या करा था इसका, जैसे अगर आपको थ्री टू टू में डेढ़ लाख को बांटना है तो थ्री टू टू में डेढ़ लाख को अगर मैं बांटता हूं तो देखते हैं कितना बंटता है इसका। डेढ़ लाख डिवाइडेड बाय फाइव इंटू थ्री, नब्बे हजार और साठ हजार रुपए आता है, ठीक है। मैंने कैलकुलेट कर लिया, बाकी आप भी कर सकते हो। तो इसमें एम के हिस्से में एम का शेयर निकाल देता हूं फिर भी, चलो एम शेयर, एम का शेयर कैसे आएगा भाई, डेढ़ लाख में से, और सेक्रीफाइसिंग रेशियो, मैं ओल्ड रेशियो चेक नहीं करूंगा, सेक्रीफाइसिंग रेशियो एम का है टू बाई थ्री, जो कि आ गया टू बाई फाइव होगा ये, जो कि आ गया सिक्सटी थाउजेंड। एम के बाद दूसरा partner का नाम क्या है, वी, तो वी का शेयर, वी का शेयर थ्री बाई फाइव जो आ गया नाइन्टी थाउजेंड। इसका मतलब <coughs> इसके अकाउंट में प्रीमियम भी आएगा, प्रीमियम यहां पे प्रीमियम से ही एंट्री करेंगे। प्रीमियम, प्रीमियम को क्या बोलते हैं हम, गुडविल। सिक्सटी थाउजेंड यहां आ जाएगा और आपका नाइन्टी थाउजेंड इस partner के अकाउंट में आ गया। तो आप चेक करिए, यहाँ पे डेबिट भी हो गया चार लाख और यहाँ क्रेडिट हो गया। इस तरीके से भी हम जब क्वेश्चन करते हैं तो माइंड में लेके चलते हैं कि डेबिट क्रेडिट हमारा हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि हमारा क्वेश्चन जो होगा वो ठीक चल रहा होगा, ठीक है। अब <coughs> प्रीमियम क्वेश्चन में जनरल एंट्री पूछूं तो आप जनरल एंट्री तो इजीली कर सकते हो, देखो यहां से भी कर सकते हो जनरल एंट्री। क्या करोगे आप, premium account debit to M's capital to V's capital, यही करते थे ना, याद करो। पहली एंट्री क्या करते थे आप, यहां से कैश बुक से cash account debit to G's capital to premium, पहली एंट्री करते थे आप। इसके बाद इसके लिए क्या करते हो आप, M capital, uh, premium account debit to M to V. तो जनरल एंट्री भी आप साइड में करके चलो, प्रैक्टिस रहेगी आपकी अभी स्टार्टिंग में। पहले एडजस्टमेंट को अब मैंने खत्म किया है पूरा, ठीक है, पहले एडजस्टमेंट पूरी तरीके से कंप्लीट। अब बताइए इसमें कोई आपको कंप्लेन, कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं, और आपके पास वहां पे, अ, लाइव चैट का भी ऑप्शन आ रहा होगा, वहां पे भी आप क्या कर सकते हो, उसको डाल सकते हो, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। <coughs> तो इसके अंदर देखा जाए, अब आगे चलते हैं इस क्वेश्चन को लेके हम आगे। फर्स्ट एडजस्टमेंट हो गया A, second land and building found over valued by 26,000, adjustment करवाया हुआ है मैंने ये, आप देखोगे उसको। इसका क्वेश्चन में इसका कहने का मतलब है लैंड और बिल्डिंग जो है वो ओवर वैल्यूड बाय 26,000, इसका मतलब पहले से ही 26,000 से ज्यादा दिखाया हुआ है। यानी बैलेंस शीट में लैंड एंड बिल्डिंग कितने का है, लैंड एंड बिल्डिंग है हमारा, आ, 3 लाख रुपए का। Land and building, land and building जो है वो है 3 लाख रुपए का, ठीक है। और पहले से ही 26 का ज्यादा दिखाया हुआ, तो इसे ठीक कैसे करोगे जी, इसमें से लेस कर देंगे, डेप्रीशिएशन लग गया होगा इसका मतलब, जब ज्यादा दिखाया हुआ है तो 26,000, ठीक है ना। अब मुझे बताइए कि मेरा एसेट्स कम हो रहा है ज्यादा हो रहा है? आंसर है सर एसेट्स हमारा कम हो गया, तो एसेट्स कम हुआ तो रिवैल्यूएशन पे इंपैक्ट आएगा, और यहाँ टू साइड में लिखेंगे किस नाम से, to land and building, land and building कितने से, 26,000 से। <coughs> मेरे पास जो पेपर है इसमें थोड़ा विजिबिलिटी नहीं है, एक बार मैं देख लेता हूं। <coughs> लैंड एंड बिल्डिंग बिल्कुल 3 लाख रुपए का है। तो <clears throat> चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं। यानी देखो एडजस्टमेंट फर्स्ट में बस दिक्कत होगी, थोड़ा टाइम लगेगा, उसके बाद तो देखो फटाफट हो रहा है। लैंड एंड बिल्डिंग के बाद provision for doubtful debts made 5%, made equal to 5%। तो सबसे पहले तो डेटर लिखो भाई, यहाँ पे आपने सबसे पहले यहाँ डेटर लिखना है। और डेटर का एक और नाम है, पता है क्या है, बुक डेट्स। बुक डेट्स भी बोलते हैं डेटर का। तो कई बार क्वेश्चन में आपको बुक डेट्स पे बोले प्रोविजन बनाने के लिए, तो समझ जाना आप। तो पहले से डेटर 3 लाख रुपए का है और इसने बोला इस 3 लाख रुपए पे आप 5% बनाइए, तो 5% जो माइनस करके टू नाइनटी नाइन, टू नाइनटी है ना, वो नहीं, इस पे बनाइए 5%, तो लेस प्रोविजन 5% होता है हमारा 15,000, ठीक है। पहले कितना माइनस करा हुआ था 10, अब कर रहे हैं 15, तो एसेट्स कम हो गया। एसेट्स कम हुआ, रिवैल्यूएशन में पहुंच जाएगा किस नाम से, प्रोविजन।
प्रोविजन ऑन डेटर कितने का? पाँच हजार का। अब क्वेश्चन आ सकता है, देखो वैसे तो डेटर वाले में काफी सारे केसेस कराए, आपको फटाफट समझ आ गया। क्वेश्चन कुछ बच्चों का भी ये है कि सर आपने दो लाख नब्बे हजार पे क्यों नहीं प्रोविजन बनाया। देखो मेरा आंसर ये है इस, इसलिए कि दो लाख नब्बे हजार पे मैंने प्रोविजन इसलिए नहीं बनाया क्योंकि इसने बोला है कि डेटर पे इतने के बराबर बनाइए। दूसरा क्वेश्चन, सर अगर ये मान लो पांच परसेंट होता आठ हजार के बराबर का और हमने पहले से बनाया हुआ है दस हजार रुपए, तो क्या होता? तो अगर वो पांच परसेंट होता, एक मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, होता आठ हजार, तो फिर दो हजार का हमारा होता फायदा और वो दो हजार आता रिवैल्यूएशन के बाय साइड में। तो देखो कितने जल्दी जल्दी दो एडजस्टमेंट कर लिया, तीसरे, तीन कर लिया इनफैक्ट। सी डी कहता है there was a claim six thousand account workman compensation. Workman compensation का क्लेम है, इस वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम पे हम अलग से प्रॉपर क्लास लेंगे। होता क्या है वर्कमैन कंपनसेशन, ये मैं बता देता हूं। जैसे कि वर्कर जो है वो किसी फैक्ट्री में काम करते हैं, किसी कंस्ट्रक्शन एरिया में काम करते हैं, तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि यहाँ पे मिस हैपनिंग होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे एक्सीडेंट होने के चांसेस ज़्यादा है। इंसिडेंट जैसे भी होता है, यहाँ पे क्या हो गया, एक वर्कर काम कर रहा था कंस्ट्रक्शन का, ऊपर चढ़ के वो क्या कर रहा था, काम कर रहा था, किसी भी रीजन की वजह से मान लो ऊपर से गिर जाता है, उसके पैर टूट गए, हाथ टूट गए, तो ऐसे सिचुएशन में कंपनी की जिम्मेदारी है कि उसको उसका सारा कंपनसेशन दे, उसका इलाज करवाए। तो इसलिए किसी वर्कर का हाथ पैर टूट गया होगा इसके अंदर, तो छह हजार रुपए हमें वर्कमैन कंपनसेशन देना पड़ रहा है। बाकी इसके ऊपर डिटेल में जो डिस्कशन है वो हम करेंगे एक प्रॉपर एक वर्कमैन कंपनसेशन की क्लास लेके। तो वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम, क्लेम का मतलब भाई वो मांग रहा है। अगर यहाँ पे होता वर्कमैन कंपनसेशन पेड, पेड का मतलब दे दिया है, अगर पेड होता ना तो एक कैश बुक के बाय साइड में आता, और नुकसान तो है ही है, मुझे बेफालतू में देना पड़ रहा है, तो एक रिवैल्यूएशन के बाय में और टू में आ जाता। लेकिन यहाँ पे सिर्फ क्लेम हुआ है तो सिक्स थाउजेंड रुपीज तो मैं लाइबिलिटी में लिखूंगा। मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं, वर्क मैन कंपनसेशन क्लेम, ठीक है ना, वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम छह हजार रुपए। और जितने क्वेश्चन मेरे द्वारा बोला जाए सिर्फ आप उसी को इनफैक्ट होमवर्क में भी करना, क्योंकि हो सकता है कि आपको प्रॉब्लम आए, फिर आपको लगे कि सर मुझे ये चैप्टर तो समझ ही नहीं आ रहा, तो मैं उसी एक अकॉर्डिंग आपको बताता जाऊंगा। यहां पे आ गया वर्क मैन कंपनसेशन क्लेम छह हजार रुपए। लो जी कितना आसान है वो तो बताओ, एडजस्टमेंट भी खत्म हो गया। नीचे कहता है prepare revaluation account, partners capital account and balance sheet. नीचे कहता है prepare revaluation account, partners capital और बैलेंस शीट। ठीक है, हम प्रिपेयर कर लेते हैं रिवैल्यूएशन, पार्टनर्स कैपिटल और बैलेंस शीट। तो <clears throat> तो एडजस्टमेंट सारा कंप्लीट। अब हमारा दूसरा क्या काम है वो देख लेते हैं। एडजस्टमेंट कंप्लीट हमारा हो गया, इस पे मैं मार्क कर देता हूं और ये मैंने टिक कर दिया। ठीक है, एडजस्टमेंट कंप्लीट और मैंने टिक कर दिया यहाँ पे। अब इसके बाद हमारा दूसरा काम क्या है, बैलेंस शीट के अमाउंट ट्रांसफर। तो देखो मेरे पास एक बैलेंस शीट है, इसके अमाउंट को मैं ट्रांसफर करूंगा। कैसे करना चाहिए ट्रांसफर, जो आइटम जहां जाएगा उसको वहां लिख देंगे, और अगर कोई आइटम पहले से लिख रखा है तो उसको रिपीट करके नहीं लिखना। मैं लाइबिलिटी से स्टार्ट करता हूं, जैसे मधु का कैपिटल है और आपका <coughs> विधि का कैपिटल है, तो इसको जो बैलेंस शीट में जितने भी आइटम होता है, अगर किसी अकाउंट में ट्रांसफर होता है तो वो हमेशा बैलेंस बीडी के नाम से जाता है, इस बात को ध्यान रखना। या तो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ठीक है, तो वो तो बैलेंस बीडी रहा ही नहीं, लेकिन अगर स्टार्टिंग का बैलेंस जाएगा बैलेंस बीडी के नाम से जाएगा। जैसे पांच लाख बीस हजार इसका कैपिटल है, पांच लाख बीस हजार, और सेकंड विधि का कैपिटल तीन लाख रुपए। ठीक है, आगे कहता है जनरल रिजर्व, जितने भी रिजर्व होते हैं वो क्या होता है, पार्टनर्स कैपिटल में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। कौन कौन सा रिजर्व होता है, general reserve, workman compensation reserve, investment fluctuation reserve, तीन है। जनरल रिजर्व तो बिना टेंशन के बांट दिया जाता है, लेकिन इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व और वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व ये हमें सोचना पड़ता है कि एडजस्टमेंट में क्या कहता है, उसके अकॉर्डिंग चलना पड़ता है। इसके ऊपर मैंने बोला जैसे कि दोनों पे अलग-अलग क्लास होगी। अभी तो फिलहाल जनरल रिजर्व है, किस रेशो में बटेगा, सब कुछ ओल्ड रेशो में बटता है, सिर्फ प्रीमियम सेक्रीफाइस रेशो में बटेगा। तो बाय साइड में मैंने बांट दिया यहाँ पे जनरल रिजर्व, और जनरल रिजर्व तीस हजार रुपए, तीस हजार को अगर हम बांटते हैं तो ये आता है हमारा तीस छः बारह और अठारह, बारह हजार और अठारह हजार। किस रेशो में बांटा गया जल्दी जल्दी बताओ, ये बांटा गया ओल्ड रेशो में, ठीक है, ओल्ड रेशो में। बिल्स पेबल, कोई इंफॉर्मेशन था नहीं बिल्स पेबल पे, तो एज इट इज मैंने यहाँ पे बीपी लिख दिया और बिल्स पेबल आ गया मेरा यहाँ पे डेढ़ लाख रुपए। एग्जाम में आप बीपी लिख सकते हो, ठीक है ना, बा-, बाकी कोशिश करो बिल्स पेबल लिखना। और वर्कमैन कंपनसेशन को वर्कमैन कंपनसेशन, सारी चीजें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से लेके चलना, डेबिट क्रेडिट प्रॉपर होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे मैंने लिखना है एज एट, एज एट जो भी डेट है, जैसे कि मेरे क्वेश्चन में डेट दे रखा है हमें, अ, फर्स्ट अप्रैल, तो फर्स्ट अप्रैल क्या है हमारा 2016, तो मैंने यहाँ लिख दिया, बाकी इस पे भी डिस्कस कर लेंगे। लैंड एंड बिल्डिंग हो चुका डन। मशीनरी नहीं हुआ, अब मशीनरी लिख देता हूं मैं यहाँ पे क्योंकि मशीनरी लिखा नहीं है। मशीनरी कितना कितने दे रखा है, मैं 280 दे रखा है। और एक बार मैं दोबारा डिजिट चेक करूंगा। ये स्टॉक, स्टॉक 80,000 है, स्टॉक कितने का है 80,000। फिर भी मैं एक बार मैंने बोला जैसे कि मैं चेक कर लेता हूँ, बस यही डिजिट थोड़ा नहीं दिख रहा। एग्जैक्टली स्टॉक 80,000 है और बैंक का बैलेंस 5,000 रुपए है। डेटर हो चुका है, बैंक का बैलेंस 5,000 है। तो देखो बैंक यहाँ नहीं लिखना आपने, बैंक का बैलेंस क्योंकि कैश बुक बैंक कॉलम बना रखा है तो यहाँ पे लिखेंगे हम 5,000 और बैलेंस बीडी। तो सिंपल सा लॉजिक बताऊं तो जो आइटम किसी अकाउंट के अंदर जाता है, किसी अकाउंट में हमेशा बैलेंस बीडी के नाम से जाता है, अगर डिस्ट्रीब्यूट ना हो रहा हो, सीधा उठ के जा रहा हो तो। बाकी जो बटेगा वो उसी के नाम से जाएगा, ठीक है। और अगर बैलेंस शीट में जाता है तो वो भी उसी के नाम से जाता है, क्योंकि बैलेंस शीट हमारा क्या है, एक जो स्टेटमेंट है एक तरीके से शो करता है हमें कि क्या इंफॉर्मेशन है। चलिए लाइबिलिटी भी कर लिया हमने और एसेट्स भी सारा का सारा कंप्लीट कर लिया। दो काम कंप्लीट हो गया हमारा, तीसरा भी हमने, सॉरी तीसरा नहीं, दो काम कर लिया। अब तीसरे वर्क में क्या कहता है कि आप रिवैल्यूएशन को क्लोज करिए। बिल्कुल जी कर देते हैं रिवैल्यूएशन को क्लोज। तो हम देखते हैं <clears throat> रिवैल्यूएशन को क्लोज करते हैं। रिवैल्यूएशन में क्या होगा, 26,000 प्लस 5,000 प्लस में 6,000, सैंतीस हजार रुपए, सैंतीस हजार, सैंतीस हजार, ठीक है। और यहाँ बाई साइड में आ जाएगा by loss, loss transfer to कहा जाएगा बताओ, कैपिटल अकाउंट। और यहाँ दो partner में बढ़ता है, ओल्ड में एम और वी में। सैंतीस हजार डिवाइडेड फाइव इंटू में टू, तो चौदह हजार आठ सौ और ट्रिपल टू डबल जीरो, ठीक है। अब इस लॉस को कहां दिखाएंगे, पार्टनर्स कैपिटल के टू साइड में। अगर प्रॉफिट आता है तो बाई साइड में, इसके बाद ये तो रिवैल्यूएशन क्लोज हो गया। यहाँ पे लॉस दिखा देता हूँ, रीवैल्यूएशन अकाउंट, अकाउंट, ठीक है। अब किसमें, दो में बटेगा, कितने, 14,800। बड़े ध्यान से लिखना है क्योंकि यहीं ट्रांसफर करना भूल जाते हैं हम एग्जाम में, और रिजल्ट ये होता है कि बैलेंस शीट मैच नहीं हो पाता। लिख लिया, चलो तीसरे नंबर पे भी टिक लगा दिया। चौथे नंबर पे क्या करना है, पार्टनर्स कैपिटल क्लोज, ठीक है।
आठ नंबर का क्वेश्चन आता है हमारे एग्जाम में इस पे से। तो अगर देखा जाए तो पांच लाख बीस हजार, साठ हजार और बारह हजार, फाइव नाइन्टी टू, और ये भी आ गया फाइव नाइन्टी टू। और यहाँ पे लिखेंगे टू बैलेंस सीडी, यहाँ सीडी नहीं आएगा, यहाँ पे लेकिन सीडी आएगा आपका, ठीक है, क्योंकि इसको डायरेक्टली बैलेंस शीट में जाना है। जिस आइटम को बैलेंस शीट में पहुंचाना होता है वो बैलेंस सीडी होता है लास्ट में बचने के बाद। माइनस चौदह हजार आठ सौ, इसमें से इसको माइनस किया तो आ गया ये हमारा फाइव सेवेंटी सेवन। देखो ये कैसे आया, इस वाले टोटल को हमने उठा के यहाँ लिखा और इस टोटल में से हमने इस चौदह हजार आठ सौ को माइनस किया तो ये आ गया, ठीक है। चलो अगले पॉइंट पे चलते हैं। आपको वी का कैपिटल तीन लाख प्लस नाइन्टी थाउजेंड प्लस अठारह हजार, फोर लाख एट थाउजेंड। कुछ बच्चे बोल रहे सर जनरल एंट्री नहीं कराओगे इसमें से? कराएंगे जनरल एंट्री बिल्कुल, पहले हम आपका बेस को थोड़ा स्ट्रांग बनाएं, एक बार बेस ठीक हो जाता है तो फिर आपकी जनरल एंट्री भी करना स्टार्ट कर देंगे हम। और हालांकि जनरल एंट्री अगर आप एडजस्टमेंट में देखोगे तो वही करूंगा बस, लेकिन मैं भी कराऊंगा एक बार, उसकी चिंता मत करो। Thirty eight five eight double zero, ठीक है, ये आ गया। ये बैलेंसिंग फिगर है, आप यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर डाल दें, बैलेंसिंग फिगर है। इसका कैपिटल क्या होगा, ढाई लाख और ढाई लाख और ढाई लाख। लो जी, कैपिटल अकाउंट भी बंद हो गया। अब कैश बुक को बंद करना है, लेकिन इसके बैलेंस को मैं ट्रांसफर कर देता हूं साथ के साथ यहाँ कैपिटल, और किस किस का है, एम वी और जी, five seventy seven, two hundred, three eighty five, eight hundred और टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। टोटलिंग हम बाद में इकट्ठे कर लेंगे। इसके बाद कैश बुक का नंबर है, चलिए कैश बुक का टोटलिंग कर लेते हैं। पांच हजार, ढाई लाख और डेढ़ लाख, तो चार लाख पांच हजार। कुछ बच्चे बोलते हैं सर क्या ये मैंडेटरी है बनाना ये? देखो मैं तो कहूंगा हमेशा बना के चलो, बाकी मैंडेटरी ये क्वेश्चन में बोला जाए तो मैंडेटरी है, नहीं बोला जाए तो आपकी इच्छा है। अगर नेसेसरी लेजर बोलता है तो, तो कैश बुक बनाना ही बनाना है, नहीं तो यहाँ भी माइनस प्लस कर सकते हो।
बैलेंस सीडी चार लाख पांच हजार, और इसको कहाँ ट्रांसफर करेंगे, है किसका, बैंक का बैलेंस, तो यहाँ आ जाएगा बैंक के नाम से चार लाख पांच हजार, ठीक है। अब इसके बाद लास्ट क्या है, कैश बुक भी डन हो गया। अब हमारा बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट को टोटलिंग कर देते हैं। तो बैलेंस शीट का अगर मैं टोटल करूं तीन लाख माइनस में छब्बीस हजार, तो two seventy four, two eighty five, इधर कैपिटल को ऐड कर लेते हैं five seventy seven two hundred, three eighty five eight hundred, बिल्कुल टू फिफ्टी, बारह लाख तेरह हजार। देखो डिजिट क्या आया हमारा, बारह लाख तेरह हजार, ठीक है। टोटलिंग करते हैं। इसके बाद छह हजार और डेढ़ लाख, तेरह लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड रुपीज, ठीक है। अब इस साइड टोटल कर लेते हैं, अगर दोनों साइड मैच है तो ठीक। Seventy four, two eighty five, two seventy four, two eighty five, इसके बाद टू एट्टी, एटी थाउजेंड और चार लाख पाँच हजार। तो देखिए आपका तो इसके अंदर था आपका टोटलिंग करते हैं, टोटलिंग चार पाँच छः, आ, एक चीज मिसप्रिंट हो गया थोड़ा सा बस, ये बैंक ना पाँच हज़ार नहीं है, वो थोड़ा कम दिख रहा था, पचास है, ठीक है। तो ये चार पचास हो जाएगा। इसको थोड़ा मैं ठीक कर देता हूँ क्योंकि मेरे पास जो प्रिंट आउट है उसके अंदर क्लियर नहीं आ रहा था इसलिए, ठीक है। टोटल करते हैं तो टोटल हमारा करेंगे तो ये आ गया हमारा थर्टीन सिक्सटी नाइन, ठीक है। ये था हमारा पूरा क्वेश्चन आपके बुक का, और जो भी क्वेश्चन नंबर है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आपके बुक का ये क्वेश्चन है तो इसको एक बार आप अच्छे से नोट करिए, एक एक पॉइंट को नोट करिए। फिर भी मैं एक बार ओवरव्यू करता हूँ कि सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, एडजस्टमेंट करना चाहिए। एडजस्टमेंट में क्या-क्या होगा, पहला एडजस्टमेंट हमेशा होगा कि partner अपने साथ कैपिटल लेके आएगा और, और अपने साथ प्रीमियम लेके आएगा। तो कैपिटल और प्रीमियम दो जगह पे जाता है, एक जाता है हमारा कैश बुक के अंदर और एक जाता है पार्टनर्स कैपिटल के बाई साइड में। अगला एडजस्टमेंट एसेट्स और लाइबिलिटी पे होगा। तो बैलेंस शीट के अंदर माइनस प्लस जो भी होता है उसके अकॉर्डिंग हमें अपने सोच के कि हमारा रिवोल्यूशन में डेबिट आएगा या क्रेडिट, वो देख के चलना है, ठीक है। और ये थोड़ा सा और मैं फॉर्मेट अच्छा कर देता हूँ, थर्टी सेवन थाउजेंड।
अगले पॉइंट की तरफ चलें तो अगले पॉइंट में क्या करते हैं, हम सारे बैलेंस शीट के आइटम को ट्रांसफर करते हैं। तो जो आइटम डायरेक्टली अकाउंट्स में जा रहा है उसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, बैलेंस बीडी के नाम से लिखेंगे, और जो बटने वाला है, डिस्ट्रीब्यूट होने वाला, वो उसे हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। इसके बाद रिवैल्यूएशन को क्लोज करके कहाँ ट्रांसफर करना है, पार्टनर्स कैपिटल में। पार्टनर्स कैपिटल को अब बात करते हैं, आप भी खुद थोड़ा सा लॉजिक लगाएँ, ये तो पता है, मैं एक बार फिर से बोलता हूँ यहाँ पे कि अगर कोई partner कैपिटल लाएगा तो उसका बैलेंस बढ़ेगा, और कैपिटल का बैलेंस क्या होता है, क्रेडिट, और बैलेंस अगर बढ़ता है तो कहाँ जाएगा, क्रेडिट में। प्रीमियम अगर मिलता है इसको तो इसके बैलेंसेस बढ़ेंगे। तो लाइबिलिटी में अगर कैपिटल है तो लाइबिलिटी में कैपिटल को घटाने के लिए हमें डेबिट करना पड़ता है और बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ता है, क्रेडिट, सिंपल। तो इसके प्रीमियम अगर इसके अकाउंट में जाएगा तो बढ़ेगा, इसलिए क्रेडिट हुआ। जनरल रिजर्व अगर इसको मिलेगा तो बढ़ेगा, तो क्रेडिट हो गया। लॉस की वजह से इसके कैपिटल पे क्या फर्क पड़ेगा, घटेगा, बताओ घटेगा ना, तो क्या हो गया, इसलिए यहाँ पे ये डेबिट हो गया। वैसे भी ट्रांसफर करोगे डेबिट। नाउ ये सारा हमने आगे फॉरवर्ड करके पहले इसको टोटल किया। क्यों किया भाई, क्योंकि इसके अंदर इंफॉर्मेशन जाएगा। फिर किसको टोटल किया, इसको यहाँ गया, फिर इसको यहाँ, सबसे लास्ट में हमारा बैलेंस शीट होगा, और बैलेंस शीट के बाद फिर हम आगे का जो जर्नल एंट्री, तो वैसे एक ही क्वेश्चन आएगा, या तो बैलेंस शीट के बेस पे आएगा या जर्नल एंट्री के बेस के ऊपर आएगा। तो ये आपने ध्यान रखना है अच्छे से, ठीक है। आप अच्छे से नोट करिए। तो एक तरीके से देखा जाए तो ये हमारा सबसे मेजर मास्टर लेजर है, मास्टर लेजर तो नहीं कहूँगा, मास्टर इंफॉर्मेशन जहाँ पे दिया जाता है। तो इसका ये भी यहाँ मिल जाएगा और ये भी यहाँ मिल जाएगा, ठीक है। अब आराम से सुंदर सुंदर नाइट राइटिंग में विदाउट चीटिंग के नोट करना है आपने, जल्दी जल्दी करिए आप।